है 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 हलो एभरिवान मैं राय आप सभी का राय ओनाइन एकेडमी पर बहुत द्वाध स्रागत करता हूं राय ओनाइन एकेडमी के इसा चनल है जहां पर आपको कलाश 10 से 12 के साथ पॉली टेकनिक इंटेन सेमेस्टर हों कॉंपरिशन का सारा स्टेडी मेटरियल बिल्कुल फ पर फट जूर जाए है था कि हम लोग जल्द जदा इस सेशन को स्टार्ट कर सकें हैनी कि हम लोग डिजायन प्रोस्ट्यूर है में डिजायन अलेमेंट है आप सभी समय चाहूंगा कि आपका कलास यस दो दन डिले हुया नहीं हो पाए इसका में बज़र था तेकनीकल एडर की कारण आपका एक से दो दिन कलास में डिस्टर्बिस हुआ इसके लिए हम चाहते हैं और आज से पुना आपका कलास पुरा से डिवल के साथ आपका लाइफ से स्टार्ट हो जाएगा है तो पिछले लेक्टर एक दूदिन डिस्टर्ब हुआ है उसके लिए ह जाते हैं उसके आज से पुना लाइफ से नापका पुरा पुरा कंप्लीट यानि अपने से लिए जोगा जिस्टर्ब से पहले कलास चाहर रही थी उससे से आपका कलास आज से लाइफ पुरा स्टार्ट कर दिया है कुछ जो भी फॉट हुआ था उसको जिमूब कर दिया ग हुआ करना के लगव कहते हैं अगर पुरार को जो और old किसा है कर दो सकते हैं तो ही कहते ही कुछ अई देख में परब्रॉर्ब कि औरेका करता है एक्सियल रोड जो दो एक्सियल रोड को कनेक्ट करता है फिन कहता है इंट टर्न बकल अस्क्वार्ट ट्रेड एंड एकमेट रेड आरी इस जो आपके बिजली आती आपके घर दोवारा तो जहां इस टॉफ होता है विजली का पॉल यानि खंबा वहां आप देखियोंगे ए आंधियोंदी में आया किसी लोड के धिक लोड के कारान पॉल ना जूके नहीं तो उसी को लिउज करने के टर्न बकल करते है देखियोंगे एक छोटा आपका युजित करने रहेगा उसी छड में जिसको एस्टेक के द्वारा चाड को एनिक पॉल को सिधा किया तक खाड़ है ले दूनों आपके रट हो गया और देखिया और यह होगी आपका कप लिट इसमोख का साथा एक कापकर घेएwe कgesch कर्ना आ कि तो इसको कर देंगे तब कई इससे का सकने का बाइनाई तो इसको धने encash k tok तो यह हो गया आप देखिए यह आप देख रहें इस तरह से आपका थ्रेड है अगर डाया साइड अगर राइट हैंड राइट हैंड के साथ आपका जूखा रहे क्या अगर रही हैंड की साथ अगर जुका रहेगा तो उसको राइट सैट कहेंगे खिने आपका राइट हैंड के साथ जुका हुए दिसको हम लोग राइट हैंट रयाइट हैंड है है और है लिए जुका रहेगा तो सकूर collagen तो इद़ किया भी यहां से यहां के विजदूरी को एल माने और यहां से यहां के विजदूरी को एल माने है अरे तो श्यम चीज़ है उसके बाद देखिए जो रोट का डियम्यूटर होगा तो इसे कहेंगे D2 तो और यह आपका लोट से कनेक्ट रहेगा इधर से भी लोट का और इधर से भी लोट के कनेक्ट और इसमें कोई अलग ना इसमें डिजाइन प्रसडियूर आपका इस पर बेस नहीं परना है तो simply आपका डिपनेशन है यह आपका चार नमर में आने की समा आपना है तो इसको हम लोग कभर कर लेते हैं तो आप देखे काता है वें दर तू रॉड राउंड टाइड रॉड राड आर कनेक्ट बाइद एल्प आफ कॉपलिंग देन इस नोने स्टर्मकल काता है दो रोड को कपलिंग के मजद से यह रॉंड कपलिंग के मजद से तो थोगा याकिसा अगख दो रोड में एकगी जाएगी रलेट लेट है्ट ट्रोड है यह राइट हैंड हैंड से घर अट में खुछ मने सब्सक्राइद बाइल टूनों को एक साद कर देखे कर दे लोग है तो यह रीचिशाded कर यह थाइक कर जिस चाइगा कशा नहीं क Enfin, तरिभभोर करें लिए लोटी कार्थी करते हैं तक गाता दग कोलर इज वन अफ the head axe hexagonal या rectangular shape in the center rounded at the board in the rounded area hexagonal, it is made of mild steel का ही वान आसकता है, cast aran का ही बनता है बनता है तो ऑद हम लोग देखनी है इसका रिझा कह यंट को डिफार अफ्री तट की शिंध करतें तो यह इन लिधा टांस पर्निकिर, नहीं होगा है था रहसा फिल्ट स सzeitig में किसका क्रेंस में भी उज़ करता और रेलेवे में देखेंगे रेलेवे में भी होता और यह क्या रूप ट्रास टीची सी तो यह था आपका ट्यार्ण बाकर जेव आपका इस पर हम लोग को डिजाइन प्रसुडियोर नहीं पढ़ना है कि अब लोग इसको डेफिनेशन को सेकंड इनिट में मोशन इनिट का एक टॉपिक है उसी में लीभर करना लीभर है पढ़ना तो आप यहां ही तो आप दोनों ने के लिए यूच्फूल है लीभर में भी अस्ट्रेट कर भा बारेनि लीबर ऑस्ट्रेट भी हो सकता और कर टाप यहां कि गी जिसको चैंज किया तो लिवर डेखों तो अमने की इसको चैंज किया तो लिवर को दाबत है या निकार को दाबत हैं तो आपके सब सब्सक्लिय में इसमें एक पॉइंट आपको फिक्स मिला जाहे वो बीच का पॉइंट हो या लेप साइट का राई सचे अनल इसको मालेज़ए अगर इस साइट को को अगर इसे ऑफिक्स करना इसा उपर निछा करना तो हम लोग इसको क्या करेंगे तो इस पॉइंट को फिक्स कर देंगे तो जो पस्यक्न काते हैं कौन हों विप्पॉइंट को फॉप्रां को फॉल कर महते हैं यह पलकुरम पॉकमन बीच में भी उसकता कौन हो सकता है इस तरःकरम का सकते हैं करते हैं कि अधिक वजन को निए हैवी लोट को उठाने के लिए अधिक भार को उठाने के लिए अधिक भार को उठाने के लिए कम से कम एफट लाया कर किसी भी वस्तु को यानी लोट को उठा जेंगे उठाए जाए से लिजा एक साथ कि लिए तो कभी का भी एक एन एकसिडेंट केक नीट कर घ्रिए टा लेकिन उसी ख़़एज्मनिन के लिएक लियओ इता हुआ हम लोग ख़वनी फ्हूत हिसलों और व।युण हो गांते हैं जो पैर से चला आया चाहिए उसके एक लेजैसे यह सब्सक्राइब तो बचोंस में फॉइब वीच में अगए अगर लेप्ट राइट में फिन आर्म लोड एन इस प्वर्ड लोड नोड तो आर्म लोड की से काहते हैं इसको हम लोग चलिए समझते हैं तो हम लोग देखे से शीभा सिधार में सब्समाज़ जाते हैं किनियर हमको यह आपका देखिए पॉइंट पर फिक्सेदा कॉन लोग फालकरम कहेंगा आई आपका लोड हो गया और यह आपका देख रहें हैं तो इंग यह फार्ट हो गया यह फार्ट इसको लिख लोद और यहां से यहां के दिचनस को लोड हो आर्म और फॉल्क्रम के बीच सब्सक्रेश क्या कहें है लोड़ा और इसे fix'd point को यह हम लोग को आयता है और फृलकरम और लोट की बीच के दूरी को हम लोग कहते हैं लोड आंड और एट और फ।लकरम के उन्हें कि दूरी को लोग आट हम कहते हैं तो यह आपका लोट माली के लोट को उठाना है अधिक करना तो इस एक हम ऊद्षक्राइब तो इसके चाहिए रब्लोट दिस्टेंस विट्विलोड वाइंट झाल कर करते हैं आप मोमेंट के तरह निकालने के लिए करता है यहां सब निकालना निकालना ती इसको उपर मालेक लोड हो यह दिशाम हो गया और एक क्लोक में कि डिरेक्ट्टर में जो भी मोमेंट निकलता और जो एक्लिकाल तो यहां से आपका कलोगवाज निकाल रहा है तो यहां से आपका कलोगवाज निकाल रहा है याण री है कर नहीं है लोग रहा है लेल है लौट रॉक सिपल एक हम लाइशे रहा है लोड को यहां भेज दी है तर पी अपन लोड हो गया बरावर 11 अपन अपन एरिया तो यह फॉर्ट आपन लोड के हम लोग जानगे लवन इसको एल टू हो गया तो यह आपका एक फर्मूला बन गया इसको याद कर लिजेगा फिन कहा था मेकन के लिडवांटेज एक टर्म है लोड हो गया इसका फर्मूला होता है इसको मेकन के लिडवांटेज करते हैं तो हम लोग लोड यानि की डावलू अपन लोड अपन इसमें पी हो गया और आहां हम लोग रिलेशन निकाने करें कल यहाँ हम लोग वरिश्टम फॉडट देहां कि अपर रिच्छ कर देंगे तो हम लोग क्या सुल क्या से सकते हैं घुलत की है만 रिख सकते हैं अग ski stump जीवर्ण को सब्सक्राइब सबस्क्राइब सेंट इस में सब्सक्राइब पहता फॉर्स्ट ग्लाश लिवर सब्सक्राहिकि अधर बीच में सब्सक्राइब थक्सक्राइब नहीं सब्सक्राइब लिए क्लोटी समय होने से लिए दो ऊसे लोड को कहां फिक्स कर दें तृल jaki इसी इन पॉइंट पर इसे इस्वाइं परिंट कर दिंगे कर दीते तो है तो अगर वी में इस घ्रेक्ट कर से आप शेकंड वालट को उठाना है तो इस तो उठाना है है और आगर दीजा लोड यहां रखा हुगा एक अगर फॉर्फ क्लास लिवर कहेंगे अगर फॉलकरम ही बीच में हो तो हैं यहां अंध विच में चापा करता है यह निकी तरह से आपका करता है अग्जांपल देखने को मिलता है या सीजर कैंची देखते होंगे इस तरह से आपका कैंची हो गया इस तरह से एक बीच पॉइंट में फिक्स है और इसी को हम लोग डाल के इस तरह से काटते हैं नद प्सक्टाइब्ष तरह में टर्भाणकल के और केशी वेल लायद है और अगर रहें लोड का फेल ज्यादा होगा गउर कीजेखा यहां से देखिए अगर लोट का वहलू ज्यादा होगा तो हमारा में इसका सिधा एक्जामपल देखिए यहने लोट का वहलू पांच निटन है और फट का वहलू है चार निटन अगर लोट का वहलू ज्यादा है और फट का वहलू ज्यादा है फट का वहलू कम है तो इसको पांच से भागा देखिए चार में तो हमारा क्या निकलेगा यहनी एक निकलेगा यहनी एक से हमारा जो भी निकलेगा एक भागा देने पर हमाला एक से अधीक हाना भागफल से भाग हुआ तो यहां से एक कंडिश प्रस का ग्रति ङाना, तो हम लोग निखालें एंग स्वार्डानेज़ इसकोल टू एक से जादा, अगर यह ही पाँच रहता और आपका चार रहता, अब एक से कम होता है तो हमारा एक से कम होता है तो अगर दोनों लोड और फर्ट का भैलु दोनों का से यह हो जादा है तो अभी तो यह रिखा गया है यह anget सब्सक्राइब याद रखेर उसका है उसका बाइब याद रखे उसका अधर यहाँ बीच में रखा हुआ है और इस फ़ोट इसदर लगा रहे है तो हम लुग इसमें कोई ही बस तो अगर बीच पराख दिया जाए अगर फट किनारे से लगाया जाए तो हमारा कम से कम एफट का यानि कम एफट का भी यूज़ करकर लोड को उठा सकते हैं तो ठीक उसी परकार देखिए तो यह मापका देखिए लोड यहां आपका रखा हुआ है और यह तो यह हम लोग लोड को एठा सकते हैं यहां से मेकल सब्सक्राइब में देखते हैं तो ठीक में क्या आता जो लोट य Ignohat को आपका लोड है और यह फॉर्ट हम लोग इसदो पोइंट के उاتन हैं? अग्रवलुस के लिए उसको उठाने के लिए हम को अधीक उच्छ ऋपड़ना पर यहां है तो हम लोग जानते हैं कि अगरतू दिखिये यह यह मैं इस फिरुन जानते हैं लोड्राब फ oyunißt लॉटालो अब आफ होण ज्यादा अगर दे रहा है रहा हम हमें कि अ만ध भॉनत करने का एक थे स्काविक लिए हमों करना की में पहलों इसमें थार्ड लिभर में अधिक अधिक लागा एक से कम रहेगा यादिक हमेशा एक से कम ही रहेगा तो कि आप देखिए इसका यूज कम लो कहां करते हैं टैंग एन फिस्ट रोट इन इस देखें जिससे रोटी पकाया जाता है तो रोटी एक ही रोटी को पकाने में आपको अगर आपको अधिक लगाएगा किसी भी कम लोट को ठाने के लिए तो हमारा इसमें मेकनिकल रहेट बहांडेज का वहलू कम जाएगा अब हम लोग देखेंगे कि फर्ट क्लास लिभर सेकंड क्लास और थर्ड लिभर को हम लोग याद केसे करें अब आगा अगर आट इसको याद रखने के लिए आव लोग देखें एक फर्मूला निकालें एक डावलू और एक पी कि अगर इफ बीच में हैं दखेए यह तीनों करेंस बीच के लिए है कैंडि यह मितर्ट क्लास करेंगे अगर लोग बीच में तो ать अघंक निक भीच में है तो आपका थर्ड क्लास लिभार तो यह था आपका जो लिभर पढ़ना था पॉल टेकनिक इंट्रेस में एक सेकर्ड इंट मोशन में पढ़ना आपको तो यह हो गया कंप्रिट वाकि अधिक सदिक शेर कीजिए और आज का लाइब सेशन हम लोग यहीं ते रहने देता हैं और अगले लेक्चर में अगले टोपिक साथ मिलेंगे तब तक के लिए जाएं कि अग्यों कि अ